हलो फ्रेंज स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल में दोस्तों यदि आपके पास quality नहीं होगी वीडियो की quality नहीं होगी तो आपकी वीडियो नहीं चलेगी जिहां दोस्तों कि कहते हैं कि जो दिखता है बही बिखता है तो आप लोगों को quality को improve करना बहुत जरूरी ह यदि आपका setup नहीं है तो आपको setup बनाना होगा जहां दोस्तों मैं आपको आज बताऊंगा कि किस प्रकास से आपको lighting लगानी होगी lighting लगाने के बाद आप अपना सस्ता setup बना सकते हैं जैसा कि पहले आप लोग मेरी वीडियो देखते होंगे तो उसमें जो background था और background तो बही है लेकिन उसमें मैंने light लगा दी है तो उससे क्या होगा कि हमारी जो quality है वह थोड़ी बहुत improve हो जाएगी अभी सस्ते में ही काम चलाना है क्योंकि दोस्तों अभी इतने जादा YouTube से कमाई नहीं हो पा रही है जब जादे कमाई होने लगेगी तो जादे improve कर लेंगे त दोस्तों में चीज है क्योंकि दोस्तों लाइटिंग यानि जहां पर आप लाइटिंग लगाएंगे और लाइटिंग से हमारी जो quality होगी बहुत जादे improve होगी मुझे ऐसा लगता है कि दोस्तों लाइटिंग से बहुत जादे quality बेस्ट आती है आप लोग आज वीडियो द बदल लेंगे वह बदल यए और जो पीछे की परचाई है वह घायब कर होगी दो यह इंप mister कि आपने आपसे कि यह किस परकार से लाइटिंग नगाएं तो आप को भी लाइटिंग लगांके लाइटिंग कर नी है क्समिंः लाइटिंग से ही हमारी quality इंप्रूब हो जाती है दभले ही आपके पीछे जो है बाइग्रांड वे तो आपका क्या भीतन हो कोई दिकत नहीं है परदा हो कोई दिकत नहीं है लेकिन लाइट की भीसता भरपूर होनी चाहिए कि दोस्तों लोगों के सामने आपकी quality आने आनी बहुत जरूरी है यदि आप लोगों के सामने quality नहीं देपाएंगे तो आपकी वीडियो वाच नहीं की जाएगी दोस्तों ऐसा होता है मेरी जो पहले की वीडियो थी उसमें quality इंप्रूब नहीं इतनी थी उसमें lighting की विवस्ता नहीं थी तो lighting की विवस्ता ना होने के कारण मेरी परचाई आती थी या कुछ आता था तो उसमें quality बहुत जाने नहीं हो पाती थी जब तक quality इंप्रूब नहीं होगी तब तक आप लोग वीडियो को अच्छा नहीं बना पाएंगे तो चलिए दोस्तों आज मैं अप लोगों को अपना setup दिखा देता हूं और मैंने जू लाइटिंग अाज लगाई है वह लाइटिंग में आपको दिखा देता हूं किस परकाश से मैं ने वाइरिंग कीए और किस परकार से light लगाई है जुवामें जुवारू से है giां दोस्तों कि क्यों इंडिया में ज पूरा complete नहीं किया है अभी तो फिलाल बहुत कुछ करना है दोस्तों यदि आपका साथ मिलता रहे तो दोस्तों मैं बहुत अच्छा सेटप बनाने की सोच रहा हूं यदि आप लोगों ने support किया और आप लोगों ने साथ दिया मेरा तो हो सकता है कि मैं बहुत जल्द ही setup अपना बना पाऊंगा चलिए दोस्तों पहले आपको आप मैं lighting दिखा देता हूं किस प्रकास से मैंने lighting लगाई है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं एक तो light यह आपको नजर आ रही होगी यह देखिए light आ रही है नजर एक तो यह बलब मैंने लगाया है और यह बाइक ग्रांड में मैंने बलब लगाया है वह देखिए बहां पर देखिए light लुप दूम हो रही है यह देखिए यह बलब लगाया है मैंने और एक यह बलब लगाया मैंने एक कमर जब आएगी तो आप लोगों को दिखाऊंगा और उसका वीडियो भी बनाऊंगा क्योंकि दोस्तों जितनी अच्छी लाइट होगी उतना ही वेस्ट आप लोग यहां पर देखिए यहां पर यह देखिए लाइटिंग इधर से भी आ रही यहां पर क्वालिटी कितनी आने वाला है और इसी प्रकास से आपको लाइट को लगाना है तो आप कमरे में इतनी लाइटिंग लगा दें कि आपका जो चहरा है वो बिल्कुल साब दिखे और कोई भी परचाई आपको ना दिखाई पड़े तो जब आपको कोई भी परचाई नहीं दिखाई कि लाइटिंग लगाना बहुत जरूरी है कमरे में तो मिलते हैं दोस्तों फिर किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बाई